प्यारे बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel unique academic institute में। मैं Rahul chaudhary हमेशा की तरह एक बार फिर से आपके साथ हूं और आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं CBSE बोर्ड से जो आपकी पुस्तक है अंग्रेजी की फर्स्ट फ्लाइट, तो उसका प्रोज सेक्शन हम लोग कर रहे हैं। हालांकि इसमें प्रोज सेक्शन ही है, तो प्रोज सेक्शन हम लोग कर रहे हैं। इससे पहले जो आपकी दूसरी पुस्तक है, माफ़ कीजिएगा, FOOTPRINTS WITHOUT FEET से हम लोग प्रोज सेक्शन कर रहे हैं और फर्स्ट फ्लाइट से जो पोइट्री सेक्शन है वो हम लोगों ने पहले किया है और वो आप प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं। अभी हम लोग इस लेसन का लाइन बाय लाइन हिंदी अनुवाद करने वाले हैं और प्रयास करेंगे कि इसको हिंदी में एक्सप्लेन भी करूं। चलिए हम लोग चर्चा करते हैं। हमेशा की तरह जब भी हम कोई लेसन शुरू करते हैं तो पहले बात करते हैं उस लेसन का जो ऑथर होता है उसके बारे में। तो हम यहाँ भी बात करने वाले हैं ऑथर के बारे में। तो जो इसके ऑथर हैं, ऑथर रॉबर्ट, रॉबर्ट का अगर आप बात करें तो इन दो नामों से ये जाने जाते रहे हैं। जो इनका एक नाम तो है Victor Canning, Canning, Victor Canning के नाम से ये जाने जाते रहे हैं और कुछ रचनाएं इन्होंने एलन गाउल्ड के नाम से भी की है। तो Victor Canning या एलन गाउल्ड के बारे में हम लोग बात करेंगे तो Victor Canning का जन्म सिक्सटीन्थ जून 1911 को यूके में हुआ था और इनकी डेथ ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 1986 को यूके में ही हुई थी। यानी 16 जनवरी 1911 को यूनाइटेड किंगडम में इनका जन्म हुआ था और 21 फरवरी 1986 को इनकी डेथ हुई थी। ब्रिटिश राइटर थे और नॉवलिस्ट थे कह सकते हैं, नो, नोवेल लिखना ज़्यादा पसंद करते थे और थ्रिलर्स के लिए भी जाने जाते थे, यानी रहस्यमयी कहानियों के लिए भी ये जाने जाते थे, रोमांचकारी कहानियों के लिए ये जाने जाते रहे हैं। अगर इनके प्रमुख कामों को देखा जाए तो डिस्कवर्स हिज इंग्लैंड जो 1934 में आई थी, पॉलीक्रैप्स प्रोग्रेस जो 1935 में आई थी और एवरी मैन्स इंग्लैंड 1936 में आई थी, फ्लाई अवे पॉल जो 1936 में आई थी। इसके बाद अगर देखा जाए तो द वुडन एंगल जो 1938 में आई थी, टू मेन फाउट 1936 में आई थी और फाउंटेन इन जो 1939 में आई थी, अटलांटिक कंपनी जो 1940 में आई थी और दी वेडिक्ट जो 1939 में आई थी। तो अटलांटिक कंपनी और दी वेडिक्ट जो इन्होंने एलन गॉल्ड के नाम से रचित इनकी रचना है। ये एक ख़ास बात है कि इन पहले जो राइटर होते थे कभी-कभी वो दो नामों से भी लिखते थे। वैसे भी जो ऑथर्स होते हैं कभी-कभी वो पेन नेम यूज़ करते हैं।
तो यहाँ तो उन्होंने दोनों नेम पेन नेम के रूप में यूज़ किया है, ऐसा नहीं कि एक ही रचना उनकी पेन नेम के रूप में आई है और दूसरी रचना जो है वो पेन नेम के रूप में नहीं है। दोनों का इस्तेमाल उन्होंने लिखने में किया है, दोनों नामों का इस्तेमाल किया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है किसी भी लेसन को पढ़ते समय उसके ऑथर के बारे में, उसके राइटर के बारे में पढ़ना। तो अभी हम लोग पढ़ रहे थे Victor Canning के बारे में, और अभी जो हम लेसन पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट इसका टाइटल है, ए क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट। अब इसमें निश्चित रूप से मैंने पहले ही बता दिया कि या तो ये नोवेल लिखना पसंद करते थे या थ्रिल्स लिखना पसंद करते थे। तो अभी क्या पढ़ना है हमको ये देखते हैं। It is said that you must set a thief to catch a thief. कहते हैं कि यदि एक चोर को पकड़ना हो तो एक चोर ही तैयार करना होता है, चोर ही तैयार करना चाहिए। But it is also said that there is a honour among thieves. और ये भी कहा जाता है कि चोर चोर मौसेरे भाई, यानी चोर और चोर में बड़ी समानता होती है, वो एक दूसरे के प्रति आदर भाव रखते हैं, वफादारी की बातें होती है दोनों में। Which saying does this story illustrate. अब कहते हैं कि वो कौन सी लोकोक्तियाँ हैं, वो कौन सी कहावतें हैं जो इसमें सिद्ध होंगी। क्या चोर चोर मौसेरे भाई होते हैं या एक चोर को पकड़ने के लिए एक चोर की आवश्यकता होती है। दोनों को देखना है हम लोगों को इस स्टोरी में। तो निश्चित रूप से एक थ्रिल देखने के लिए हम लोगों को मिलने वाला है यहाँ। तो आइए शुरू करते हैं इस कहानी को। हमारा प्रयास होगा कि आज इसी वीडियो में इस लेसन को समाप्त करें। अगर ज़्यादा लंबा होने लगेगा तो मैं प्रयास करूंगा कि फिर एक दूसरा पार्ट भी इसका बनाऊं। कहते हैं everyone thought that Horace Danby was a good honest citizen. सभी को ऐसा लगता है कि हॉरेस डैनबी जो है वो एक बहुत ही ईमानदार और अच्छा नागरिक है। He was about fifty years old and unmarried. वह लगभग पचास वर्षों का है और अभी भी अविवाहित है, यानी उसकी शादी नहीं हुई है। And he lived with a housekeeper who worried over his health. वह एक चौकीदार के साथ रखता है, रहता है, हाउस कीपर के साथ रहता है, जो हमेशा चिंतित रहता है उसके स्वास्थ्य को लेकर के। In fact he was usually very well and happy except for attacks of hay fever in summer. वैसे तो वह बहुत ही बेहतर है स्वास्थ्य के मामले में और खुश भी रहता है, सिर्फ उन उस बात को छोड़ दिया जाए, किस बात को छोड़ दिया जाए तो गर्मी के दिनों में वो हीट फीवर, यानी कि उसको जो है गर्मी के दिनों में हे फीवर की अटैक उसको आ जाती है, तो उससे के अलावा वह दूसरे किसी चीज़ से पीड़ित नहीं है। He made locks and was successful enough at his business to have two helpers. वो अपने दो सहयोगियों के साथ अपने व्यवसाय में काफ़ी सफल है। और उसका व्यवसाय क्या है तो ही मेड लॉक्स, वह ताला बनाने का काम करता है। Yes, Horace Danby was good and respectable. जो हॉरेस डैनबी है वो काफ़ी अच्छा और एक सम्मानित व्यक्ति है, बट नॉट कम्प्लीटली ऑनेस्ट, लेकिन पूरी तरह से वह ईमानदार नहीं है। फिफ्टीन ईयर्स एगो, आज से पंद्रह साल पहले, Horace had served his first and only sentence in a prison library. Horace loved rare expensive books. आज से पंद्रह साल पहले वह एकमात्र सज़ा काट चुका है जेल का कारावास में पुस्तकालय में, क्योंकि हॉरेस जो है वो दुर्लभ व बहुमूल्य पुस्तकों से प्यार करता था। तो दुर्लभ और बहुमूल्य पुस्तकों से प्यार करने के लिए किसी को सज़ा होती हो ऐसा तो मैंने नहीं जाना है। तो क्या कारण रहा होगा कि हॉरेस को सज़ा भोगनी पड़ी हॉरेस को, हॉरेस डैनबी को, तो ये तो अब आगे पढ़ने के बाद ही हम लोगों को पता चलेगा। तो आइए आगे देखते हैं। So he robbed a safe every year. वह इसलिए चूँकि वह पुस्तकों से प्यार करता है, दुर्लभ पुस्तकों से प्यार करता है, so he robbed a safe every year, इसलिए वो लूटता है एक तिजोरी प्रत्येक वर्ष। Each year he plan carefully just what he would do, stole enough to last for twelve months and secretly bought the books he loved through an agent. कहते हैं कि वह प्रत्येक वर्ष एक चोरी करता है, एक रॉबरी करता है, प्रत्येक वर्ष एक सेफ जो है वो तिजोरी को लूटता है, सेफ यानी तिजोरी को लूटता है। प्रत्येक वर्ष वह इसके लिए योजनाएँ बनाता है काफ़ी सावधानी से। Just what he would do, कि वह कैसे इसको कर सकता है। Stole enough to last for twelve months, और इतना ही लूटता है, इतना ही चुराता है ताकि वह अगले बारह मंथ्स महीने तक चुपके चुपके किताबें खरीद सके और जो वह मंगाता है एक एजेंट के द्वारा, सीक्रेट एजेंट के माध्यम से उन किताबों को मंगाता है। तो वो चोरी तो करता है लेकिन उतनी ही चोरी करता है ताकि वो अगले बारह महीने तक पुस्तकें खरीद सके। तो देखिए, now walking in the bright July sunshine he felt sure that this year robbery was going to be successful as all the others. ये जुलाई का गर्म महीना है, सूर्य आसमान में चमक रहा है और वो टहलते हुए सोच रहा है कि इस वर्ष भी वो चोरी करेगा और इस वर्ष भी वो चोरी करेगा तो वैसे ही चोरी करेगा जैसे वो पहले करता रहा है, बिल्कुल उसी अंदाज में उसकी चोरी होगी इस वर्ष भी, और पहले की चोरियों की तरह यह भी चोरी जो है उतनी ही सफल रहने वाली है, इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आने वाली है। ऐसी वो योजना मन ही मन बना रहा है, सोच रहा है। For two weeks he had been studying the house at Stover Grange. वह क्या करता है तो फॉर टू वीक्स, दो हफ्ते से वो ही हैड बीन स्टडिंग, एक अध्ययन कर रहा है किस चीज़ का, the house at Stover Grange. Stover Grange के एक मकान का अध्ययन कर रहा है, उसके बारे में जानकारियाँ जुटा रहा है। पिछले दो हफ्ते से वो लुकिंग एट इट्स रूम्स, और उसके कमरों के बारे में जानकारी, जो इट्स इलेक्ट्रिक वायरिंग, और उसकी जो इलेक्ट्रिक वायरिंग है उसकी भी योजनाएँ, उसके बारे में जानकारी जुटा रहा है। इट्स पाथ्स, उसके रास्तों के बारे में कि कौन-कौन से रास्ते उसमें जाने के लिए सेफ है, और एंड इट्स गार्डन, उसके बगीचे के बारे में। This afternoon the two servants who remained in the garage while the family was in London, कहता है कि आज दोपहर के समय जो दो नौकर है, who remained in the garage, Grange while the family was in London, जब परिवार लंदन में था तो वो वहाँ था, had gone to the movies. तो उसके दो जो नौकर हैं वो मूवी जाने का प्लान करते हैं, सिनेमा जाने का प्लान करते हैं। Horace saw them go and he felt happy in spite of a little ticket, tickle of a fever in his nose. Horace जब ऐसा देखता है कि उसके जो नौकर है वो सिनेमा जा रहे हैं तो वो बड़ा खुश होता है मन ही मन। हालांकि उसको हे फीवर है थोड़ा बहुत, तो उसके नाक से जो है थोड़ा सा पानी आ रहा है और नाक में खुजली भी हो रही है, तो वो आने के बाद भी वो आज बहुत खुश है। क्यों खुश है? क्योंकि उस परिवार का जो मालिक है वो तो लंदन गया हुआ है और जो दो नौकर है वो सिनेमा जा रहे हैं। तो आज उसकी योजना जो है वो फलीभूत होने वाली है। कौन सी योजना? तो उसकी योजना है जो लूटने की, उस घर में चोरी करने की, वो आज फलीभूत होती हुई उसको दिखाई दे रही है। He came out from behind the garden wall, his tools carefully packed in a bag on his back. और वह क्या करता है कि गार्डन जो है वहाँ का गार्डन यानी बगीचा जो है, गार्डन के पीछे वाले दीवार के पास वो आता है और फिर क्या करता है तो वो अकेले नहीं आता है और ऐसा नहीं कि वो अपने सहयोगियों को लेकर आता है, तो वो आता है उन औजारों के साथ। Carefully packed in a bag on his back, जो उसकी पीठ पर लदा हुआ है एक बैग, उसको अपनी पीठ पर लेकर के ही वो आता है। अब क्या हो सकता है उस बैग में, ये तो हम आगे जब पढ़ते हैं तो हमको पता चलने वाला है, लेकिन अभी तक तो निश्चित रूप से स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। कहता है there were about fifteen thousand pounds worth of jewels in the garage safe. वहाँ हो सकते हैं लगभग पंद्रह, वहाँ चूँकि वो कहता है कि वहाँ थे पंद्रह हज़ार पाउंड के जेवरात थे। कहता है कि वहाँ उस सेफ में पंद्रह हज़ार पाउंड के जेवरात थे। If he sold them one by one he expected to get at least five thousands enough to make him happy for another year. कहता है कि अगर वो एक एक करके उनको बेचता है तो वह पाँच हज़ार पाउंड अधिक प्राप्त कर लेगा दूसरे वर्ष के लिए, यानी इस वर्ष उसको जितना चाहिए उससे ज़्यादा पाँच हज़ार पाउंड उससे अधिक उसको मिल जाएगा अगले वर्ष के लिए। और यही सोच करके वो खुश हो रहा है, <coughs> यह सोच करके वह खुश रह सकता है और अभी वो खुश दिखाई दे रहा है। और फिर क्या होता है, there were three very interesting books coming up for sale in the autumn. उसको मालूम है कि वहाँ आने वाले हैं तीन ऐसी किताबें। वहाँ मतलब ऐसा नहीं कि उस घर में, यानी वो जहाँ रहता है उस शहर में उसने पता लगा रखा है, चूँकि वो शौकीन है पुस्तकों का, तो उसको पता है कि तीन काफ़ी इंटरेस्टिंग बुक आने वाली है, रिलीज़ होने वाली है, बहुत जल्द पब्लिश होने वाली है एटम में, पतझड़ के मौसम में इस वर्ष। तो उसकी जिज्ञासा और भी बढ़ जाती है। Now he would get the money he wanted to buy them. और वह आज क्या कर सकता है, तो पैसे पा सकता है उन चीज़ों को खरीदने के लिए, उन पुस्तकों को खरीदने के लिए। He had seen the housekeeper hang the key to the kitchen door on a hook outside. उसने देखा कि जो सर्वेंट है, जो हाउस कीपर था, जो रखवाला था, उसने किचन के डोर के ऊपर हुक से लगा करके चाबियों को टांग रखा है। Put on a pair of gloves, took the key and opened the door. उसने बड़ी सावधानी से ग्लोव्स इस्तेमाल किया, चाबियाँ ली और दरवाज़ा खोला। He was always careful not to leave any fingerprints. वो हमेशा सतर्क रहता है और कभी भी अपने उंगलियों के निशान नहीं छोड़ता है। Small dog was laying in the kitchen. एक छोटा सा कुत्ता जो किचन के पास लेटा हुआ है। It stirred, made a noise and moved its tail in a friendly way. पहले तो वो थोड़ा सा बोलने का प्रयास करता है, भौंकने का, झल्लाने का प्रयास करता है कुत्ता, लेकिन फिर काफ़ी दोस्ताना तरीके से वो अपनी पूंछ हिलाने लगता है, यानी उसको देख करके। All right Sally, Horace said as he passed. और जैसे ही हॉरेंस उसके पास से गुजरा उसने कहा ऑल राइट सैरी। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि सैरी के नाम से उस कुत्ते को वह बुलाता है और ये तभी संभव है जब किसी व्यक्ति को उस कुत्ते का नाम पता हो। तो जैसा कि पहले भी कहा जा चुका है, मैंने बताया है कि ये जो व्यक्ति है यह चोरी की योजनाएं काफ़ी पहले बना लेता है और दो हफ्ते से जब वो वॉच कर रहा था उस घर को तो उसने उस कुत्ते का नाम निश्चित रूप से पता कर लिया था। All you had to do to keep dogs quiet was to call them by their right names and show them love. अगर आप किसी कुत्ते को, आप सभी को मालूम है कि अगर आप किसी कुत्ते के पास जाते हैं तो उसको चुप करने के लिए आपको उसके ठीक नाम से बुलाना होता है। अगर आपने उसका सही सही नाम बता दिया तो वो उसे ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति मेरा परिचित है और फिर वो शांत हो जाता है। तो इसके लिए उसकी योजना में यह निश्चित रूप से शामिल रहा होगा, तभी यह पॉसिबल है, तभी यह संभव है कि आप उस कुत्ते को उसके सही नाम से बुला सकते हैं। तो ऐसा किया किसने? हॉरेंस ने ऐसा ही किया, उसको सही नाम से बुलाया एंड और उस पर प्यार जताया। अब वो कुत्ता जा कर के साइड में बैठ गया है। The safe was in the drawing room. जो सेफ था, जो लॉकर था, जो वो ड्राइंग रूम में था। Behind a rather poor painting, Horace wondered for a moment whether he should collect pictures interest, um, instead of books. अब वहाँ पे वो देखता है कि ड्राइंग रूम में एक बहुत ही ख़राब पेंटिंग, हॉरेंस के नाम के नज़रिए से वो बहुत ही ख़राब पेंटिंग लगी हुई है और उसे मालूम है कि जो सेफ है वो उस पेंटिंग के पीछे है। कुछ देर के लिए वो सोचता है कि उसे किताब की बजाय ना वो पेंटिंग ही कलेक्ट करनी चाहिए, कम से कम इतनी पुअर कलेक्शन उसकी नहीं होगी जितनी पुअर पेंटिंग, जितनी ख़राब पेंटिंग उसको यहाँ पे दिखाई दे रही है। But they look but they took up too much room. लेकिन फिर वो सोचता है कि जो पेंटिंग होती है वो काफ़ी जगह लेती है। In a small house books were better, इसलिए छोटे से कमरे में किताबें ज़्यादा बेहतर चीज़ है।
और किताब ही जमा करना चाहिए, फिर वो ऐसा सोच लेता है। अब देखिए, there was a great bowl of flowers on the table. Table पर एक बहुत बड़ा सा गुलदस्ता है फूलों का। The Horace felt his nose tickle, और उससे जो खुशबू आ रही है शायद उस वजह से हॉरेस के नाक में थोड़ी सी खुजली महसूस हो रही है। He gave a little sneeze and then put down his bags. उसने हल्के से छींकने का प्रयास किया, काफ़ी कम आवाज़ करके, और फिर उसने अपने बस्ते को, अपने बैग को नीचे रख दिया। उसके बाद कहता है केयरफुली अरेंज हिज टूल्स. उसने सावधानीपूर्वक अपने औजार निकाले। He had four hours before the servants return. उसको मालूम था कि जो नौकर है उसको आने में कम से कम चार घंटे लगेंगे। The safe was not going to be hard to open, और उसके लिए वो सेफ को तोड़ना, उस तिजोरी को तोड़ना कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल काम नहीं था। After all he had lived with locks and safes all his life. कारण है कि वह जीवन भर तो ताले ही बनाता रहा है, तो उसे बहुत अच्छी समझ है ताले और चाबियों की। उसका जीवन चूँकि उन्हीं चीज़ों में गुजरा है तो वो जानता है कि ये बहुत मुश्किल काम उसके लिए नहीं है, इसलिए वो काफ़ी रिलैक्स है कि आज वो आसानी से चोरी कर पाएगा, क्योंकि जो सर्वेंट है, आपको पहले बताया कि वो चार घंटे बाद आने वाले हैं, ताला तोड़ना उसके लिए मुश्किल चीज़ है नहीं। The burglar alarm was poorly built. तो अचानक से क्या होता है ना कि अलार्म बजता है। He went into the hall to cut its wire, इसलिए वो हॉल की तरफ जाता है उसके वायर को कट करने के लिए ताकि वो बजे नहीं। हालांकि वो आवाज़ इतनी तेज़ नहीं है कि वो बाहर तक जा सके। He came back and sneezed loudly. वह वापस आता है और एक बार ज़ोर से छींकता है। As the smell of the flowers came to him again, क्योंकि उस जो गुलदस्ते के अंदर फूल है उसकी गंध एक बार फिर से उसके नाक में काफ़ी तेज़ी से आ गई है। How foolish people are when when they own valuable things, Horace thought. A magazine article had described this house, giving a plan of all the rooms and a picture of this room. कहता है कि how foolish people are when they own valuable things. वो कैसे लोग हैं जो कहते हैं कि मतलब इसने कहाँ से पता किया था। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि उसको ये चीज़ें पता चली। बहुमूल्य चीज़ रखते समय लोग कितनी मूर्खता करते हैं। वो सोच रहा है कि लोग कितने मूर्ख होते हैं जो इतनी कीमती चीज़ें रखते हैं। और एक पत्रिका में जो लेख छपी थी उसके माध्यम से ऑरेंज को पता चला था कि इस घर का स्थिति क्या है, कमरे कहाँ है, ड्राइंग कौन सी है। तो सारे पिक्चर्स जो हैं इस मकान के वो मैगजीन में छपा था। ये मैगजीन आर्टिकल है डिस्क्राइब्ड दिस हाउस. एक मैगजीन में छपी हुई आर्टिकल ने इस हाउस का, इस मकान का वर्णन था, giving a plan of all the rooms and pictures of this room, जिसमें इस कमरों का विवरण था और साथ ही साथ तस्वीर थी। The writer had even mention that the painting hid a safe. और जो उसका लेखक था उसने इस बात का भी बखूबी वर्णन किया था कि जो पेंटिंग है उसके पीछे एक तिजोरी है, यानी कि, अ, ये कितने बेपरवाह लोग हैं, कितने मूर्ख लोग हैं जो सारी जानकारी चोरों तक पहुंचा देते, हॉरेस तक पहुंचा देते। But Horace found that the flowers were hindering him in his work. He buried his face in his handkerchief. और तब हॉरेस ने पाया कि जो वो फूल की गंध है वो उसको काफ़ी डिस्टर्ब कर रही है, उसके काम में बाधा डाल रही है, इसलिए उसने अपने चेहरे को क्या किया तो ढक लिया। किस चीज़ से ढक लिया तो अपने रुमाल से अपने चेहरे को, अपने नाक को ढक लिया। Then he heard a voice say from the doorway. फिर अचानक से उसने एक आवाज़ सुनी जो डोरवे की तरफ से आ रही थी। What is it, a cold और हे फीवर, जिसमें पूछा गया था कि यह क्या है, कोल्ड फीवर है या हे फीवर है। बिफोर ही कुड थिंक, वह इससे पहले कि कुछ सोचता, Horace said hay fever. Horace के मुंह से जवाब निकला hay fever. And found himself sneezing again, और उसने खुद को फिर से छींकता हुआ पाया। उसे लगा कि वो फिर से छींक रहा है। The voice went on, you can cure it with a special treatment, you know. फिर वो आवाज़ आई कि तुम खुद को स्वस्थ कर सकते हो एक विशेष प्रकार के उपचार के द्वारा। You know, अगर तुम जानते हो, if you find out just what plants give you the disease, अगर तुम्हें मालूम हो कि ये डिजीज़ किस पौधे के कारण होता है, I think you are better see a doctor, बेहतर होगा कि तुम इसके लिए एक डॉक्टर से मिलो। If you are serious about your work, अगर तुम अपने काम के प्रति सीरियस हो, अगर तुमको अपने काम के बारे में जानकारी है तो तुम्हें पता है, तुम अगर अपने काम को लेकर के गंभीर हो, खासतौर से उसका कहना ये हो सकता है कि अगर एक चोर हो तो चोर के लिए छींकना बड़ा मुश्किल हो सकता है। अगर किसी की नींद खुल जाए, अगर कोई घर में सो रहा हो तो वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। तो इसलिए तुमको अगर लगता है कि तुम अपने काम के प्रति गंभीर हो तो तुम्हें एक डॉक्टर से मिलना चाहिए। I heard you from the top of the house just now, मैंने तुम्हारी आवाज़ अभी अभी कहाँ सुनी, तो टॉप ऑफ द हाउस में सबसे ऊपर थी इस मकान के, और वहाँ तुम्हारे छींकने की आवाज़ आ रही थी। तो एक बहुत ही रोचक मोड़ पर आकर के ये कहानी अभी आई है, और इसका अगला पार्ट जब हम लोग पढ़ें तो इससे पहले एक बार पीछे एक नज़र डालते हैं। एक व्यक्ति है हॉरिस जो ताला बनाने का काम करता है, उसकी अवस्था लगभग पचास वर्षों की है, और इन पचास वर्षों में उसे लोगों ने एक बहुत अच्छा नागरिक, एक ईमानदार नागरिक समझा है, और लेकिन वो उतना ईमानदार भी नहीं है जितना कि लोग उसको समझते हैं। अब दोनों अंतर क्या है, वो इतना ईमानदार क्यों नहीं है और क्या प्रॉब्लम है उसकी ईमानदारी में, तो वो किताबों को बहुत प्यार करता है और किताब पढ़ने के लिए दुर्लभ और मुश्किल जो किताबें होती है, जो अच्छी किताबें होती है, उसको पढ़ने के लिए वो प्रतिवर्ष क्या करता है ना, तो चोरी करता है, एक चोरी करता है, उतनी चीज़ें चुराता है, उतने पैसे चुराता है कि वो क्या कर सके तो किताबें खरीद सके और बारह महीने तक पढ़ सके। तो इस वर्ष भी उसने एक योजना बनाई कि एक मकान में चोरी करेगा और चोरी करने के लिए जिस मकान का चयन उसने किया उसके बारे में उसने दो हफ्ते तक पता लगाया। इवन कि उस मकान के बारे में एक मैगज़ीन में भी छपा था, तो वो सारी चीज़ें पढ़ करके और वो अपने टूल्स के साथ उस मकान में जिस दिन प्रवेश करता है उस दिन उस मकान का जो मालिक है वो लंदन गया हुआ है और जो दो नौकर है वो दोनों सिनेमा देखने गए हैं। तो इस सब के बाद वो वहाँ पहुँचता है। वहाँ पहुँचता है किसी कारण से हे फीवर की वजह से जिसका वो मरीज़ है उसे बार बार खांसी होती है और जब वो लॉक खोल भी नहीं पाया होता है तो दूसरी ओर से किसी की आवाज़ आती है जो उसे आगाह करता है कि अगर तुमको चोरी करनी है, अगर तुम अपने काम के प्रति इतने ईमानदार हो, इतने सतर्क हो, तो तुमको चाहिए कि तुम पहले अपना इलाज कराओ, क्योंकि ये तुम्हारे काम के लिए ख़तरनाक है, क्योंकि तुम्हारे छींकने की आवाज़ सुनकर ही मैं मकान के ऊपर से नीचे आई। अब आपको देखना है कि आगे कि वो बोलने वाला व्यक्ति या वो बोलने वाला वाली महिला या जो भी है वो कौन है और वो हॉरेस से क्या बात करती है, क्या हॉरेस चोरी कर पाता है या वो पकड़ा गया है, ये सब जानने के लिए आपको अगले वीडियो का इंतज़ार करना पड़ेगा जो जल्द ही आप तक पहुंचने वाली है। हम मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको हमारा ये स्टोरी बहुत ही अच्छा लगा, इंटरेस्टिंग लगा, तो निश्चित रूप से इसको लाइक करें और अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसको शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसका लाभ मिल सके। हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।